संभल कर किया करो गैरों से बुराई हमारी जो तुमारे अजीज है वो हमारे मुरीद है खुद को हमेशा स्पेशल समझो क्योंकि भगवान ने कोई चीज यो ही नहीं बनाई वंजिल का तो पता नहीं पर रास्ता सब कुछ सिखा ही देता है और अकेले चलना सीखे जनाब क्योंकि सहारा कितना भी सच्चा हो एक दिन अपनी उकार दिखाई देता है काश तुम्हे भी मेरी जरुत हो मेरी तरह और मैं तुम्हें नजर अंदाज करूँ बिलकुल तेरी तरह जब रानी वफदार हो तो बादमी सिकंदर होता है किसी ने धूल क्या जोंकि आंखों में पहले से बहतर दिखने लगा शांत रहो मुस्कुराते रहो इतना काफी है आपसे जलने वालों को जलाने के लिए किसी रस्मों रिवाज का मोताज नहीं हमारा रिष्टा मैंने तुम्हें ऐसे चाहा है जैसे मरने वाला जिंदगी चाहता है फन कुचलने का हुनर सीखे जनाब सांपों की डर से जंगल नहीं छोड़े जाते तमाम ताने जुत्ती के नीचे रखकर मैं बस अपनी बारी के इंतिजार में हूँ मैंने निभाया है हर रिष्टा इमानदारी से यकीन मानो कुछ नहीं मिलता इस वफादारी से किसमत ने मुझे उस उम्र में उदास किया है जिस उम्र में लोग अपने शोप पूरे करते हैं देखो मेरी दो ही क्वाइश है पहली ये कि तुम खुश रो और दूसरी है कि हमेशा मेरे साथ रो सब ठीक हो जाएगा और अगर नहीं हुआ तो आदित पढ़ जाएगी जो लोग आपको पसंद नहीं करते हैं उनकी खास बात यह है कि वो आपकी हर एक चीज पर नजर रखते हैं जिंदगी खेल उसी के साथ खेलती है जो खिलाडी टककर का हो जंग लड़नी ही पड़ती है अपने आप से जिंदगी के मैदान में कोई करीशमे नहीं होते पौन कहता है कि सास को बहु पसंद नहीं है बस बहु दूसरे की होनी चाहिए वालात गरीब हो चलेगा और सोच बिखारी नहीं होनी चाहिए तरक्की के सफर में अगर बुरा ही नहीं हुई तो गुरू मंजील बुरा मान जाएगी जो तोर है दुनिया का उसी तोर से बोलो भैरों का जमाना है जरा जोर से बोलो ससुराल में बेफिकर रहने वाली बहु के पीछे एक अच्छे हमसफर का हाथ होता है हमें बुरा बताते हैं उफ ये गंगा जल से धुले हुए लोग मुँपे अपना कहते हैं पीट पीचे हमें बुरा बताते हैं ये वही दो कोडी के लोग हैं जिने हम अपना खास रिष्टेदार बताते हैं काश अब लोग उतने ही अच्छे हो जाएं जितने अच्छे वो स्टेटस डालते हैं यदि किंतू परंतू ये सब बाद के पस्तावे हैं फैसला वही सुर्वेस्रेश्ट है जो मोकाई वारदात पर लिया जाए पता नहीं कौन सी गणित होती है रिष्टों में किसी के लिए कितना भी कर लो आखिर में सब सुनने हो जाता है एज जिन्दगी लोट जाना बच्पन की हसीन राहों में ये नए दोर के रास्ते तकलीफ बहुते थे बस इतनी से उम्र चाहिए मुझे जिन्दगी ना मरूं उससे पहले ना जियूं उसके बाद हर काम्याव सक्स के पीछे नफरत करने वालों की एक लंग भी कतार होती है जिन्दगी में अगर बुरा वक्त नहीं आता तो अपनों में चुपे गैरों का कभी पता नहीं चल पाता पसंद ना पसंद का मुद्दा ही नहीं है मसला मन का है और अब मन ही नहीं